सो हे गाइज आप सभी लोगों का स्वागत थे एक्स्प्लेनर श्री में तो कहानी की शुरुआत होती है स्वर्क में जहां सब देवता जश्न मना रहे थे तभी अचानक वह एक देवता आया जो कभी पेरो में कुछ नहीं पहनता था उसे देखकर बाकी देवताओं को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि उनने लग रहा था कि ये जश्न के माहल को खराब कर देगा लेकिन स्वर्क की रानी ये सब बिल्कुल नहीं सोचती थी उसने इस देवता का अच्चे से स्वागत किया और उसे ली नाम से पुकारा आखिरकार सभी मेहमानों के आजाने के बाद रानी ने सबको अपने लिखी हुई एक कविता पढ़कर सुनए तबी अचानक वहाँ एक राक्षस ने हमला करके रंग में भंग डाल दिया बाकी देवता भी तुरंद रानी की रक्षा करने के लिए आगे बढ़े लेकिन जल्दी उनकी शक्तिया राक्षस के सामने फिकी पड़ गई असल में राक्षस रानी को दिखाने आया था कि उसमें सबसे ज़्यादा शक्तिया है इसलिए उसका विस्वर्व में रहने का हग बनता है पर अचानक ली ने उसके चेहरे पर अपने रुई नाम के एक हतियार से वार कर दिया जिससे ओराक्षस वही पर धेर हो गया यह देखकर रानी ने खुला सागिया कि असल में यह हमला उसी का प्लैन था वो देखना चाहती थे कि उन पर मुसीबत आने पर कोन दिमाग और ताकत का सही इस्तेमाल कर सकता है फिर रानी ने खुब तारिप की क्योंकि वो हमला होने पर गबराया नहीं बल्कि आखिर तक लड़कर राक्षस को हरा दिया रानी ने खुश होकर उसे एक तोभा दिया और फिर से जश्न शुरू हो गया आखिरकार जब जश्न खतम हुआ तो ली को कुछ अलग सा महसुस हुआ उसने अपने रुई अस्त्र को फिर से निकाला ताकि अगर हमला हो तो खुद को बचा सके और उसकी लापरवाई की वज़े से रुई उसक के हाथ से फिसल कर धर्ती पर जागिरा यह देख कर ली बेहत घबरा गया क्योंकि स्वर के कानुनों के हिसाब से उन में से किसी को भी धर्ती पर जाने की इजाजत नहीं थी हाला कि इसके लिए उसे बहुत कतरनाक सजा मिल सकती थी लेकिन फिर भी हो नीचे आ गया धर्ती पर पहुच कर उसके मुलाकात पिया नाम की एक लड़की से हुई जो एक पेड की दहनी पर अटकी हुई थी लेकिन उसे नीचे उतरने में मदद की और फिर पिया ने उसका शुक्रिया अदा किया इसके बाद ली ने बताया कि वह सोर्क से उतरा हुआ एक देवता है जिसका हतियार धर्ती पर गिर गया था अब ली को वह अपने गाव के सरदार के पास ले जाती है ताकि वह ली की मदद कर सके जब वो दोनों गाव पहुचे तो अचानक कुछ राक्षसों ने उसनके गाव पर हमला कर दिया क्योंकि वो उनका कीमती खजाना चुराना चाहते थे ये खजाना असल में एक जादूई चीज थी अब ली भी पीछे नहीं हटा और उसने भी राक्षसों का जम कर सामना किया आखिरकार उसने एक राक्षस मकडी को उसी की जाल में फसा कर हरा दिया इसके बाद ली ने एक बेहत ताकत वर राक्षस को हराया और जिसके शरीर के बद्बु के सामने बड़े बड़े टीक नहीं पादे थे आखिरकार गाव के सरदार और बाकी लोगों ने ली का जम कर स्वागत किया और उसके लिए खास एक पार्टी भी रखी आखिरकार ली ने सरदार से उनके खजाने के बारे में पुछा तो उसने बताया कि कुछ महीने पहले आसमान से एक सुनरी रोष्णी आकर सिधा एक पाढ़ पर पड़ी इसके बाद से ही गाव में शांती फैल गई और तभी से उन सबने मिलकर खजाने की हिपाजत करने का फैसला किया एक खजाना एक पाढ़ की चोटी पर मौजूद गुफा में था जहां गावालों ने तरह तरह की जाले बिचाये थे ताकि खजाने को चुरा सके ये सुनकर ली को यकिन हो गया कि उसके दिव्य हतियार रुई की बात कर रहे है उसने सरकार से कहा कि ये खजाना उसका हतियार है और वो उसे वापस लेने ही जमीन पर आया है यह सब सुनकर सरदार ने कहा कि अगर ये तुम्हारी चीज है तो ये तुम्हें मिल जाएगी पर सच तो ये था कि सरकार की खजाने को लोटाने की कोई नियत नहीं थी बलकि उसने तो लोगों को पकड़ कर जंजिरों से बान दिया ली ने बचने की कोशिश की मगर उसे एक खास थरह की शराप पलाई गई थी जिससे देवता और राक्षसों की शक्तिया कमजर हो जाती है इसके बाद गावालों ने मिलकर ली पर बिजली गिराने के लिए एक पुजा शुरू करी पर अचानक आस्मान से आग गिरी जिससे कई लोगों के घर जल गए सब तुरंद आग बुजाने के लिए भागे और तभी पिया लई के पास आई और उसने कहा कि अगर उर राक्षसों से उसके गावालों की रक्षा करेगा तो वो खजाना डुन्ने में उसकी मदद कर सकती है ली तुरंद मान गया और पिया ने उसकी जनजिरे खोल दी इसके बाद ओदोनों उस पाहडी की ओर चले जहां खजाना चिपाया गया था तभी कुछ गावाले उन लोगों के पीछे दोडे पर जब उन्होंने ली को पहाड के रास्ते पर देखा तो ओखुश हो गये क्योंकि वहां के जाल से आज तक कभी भी कोई जोट नहीं सका उधर जब ली पहाड पर पहुचा तो उसन ने अपनी शक्ती से अद्रुश्य जाल का पता लगाया पर अचानक उसका पेर दलदल में फस गया और तब पिया ने उसकी जान बचाई अब वो चलते चलते ठक गये थे इसलिए एक नदी किनारे आराम करने लगे पिया ने उससे पुछा कि वो जूते क्यों नहीं पहनता तब ली ने बताया कि पिछले जनम में वो एक इंसान था और उसके पेर काफी ज़्यादा बड़े थे जिस वज़े से लोग उसक के साथ बुरा बरताव करते थे पर एक दिन चोली नाम की एक छूटी लड़की आई और उसकी दोज बन गई एक दिन चोली के साथ खेल रही थी कि अचानक वो बहुत बिमार हो गई तबी उसके माबाप ने इस सब का इलजाम उसी पर लगा दिया और उसे उससे दूर कर दिया कुछ दिन बाद ली चाओ के लिए एक खिलोना बना रहा था कि अचानक उसे मोसुस हुआ कि गाओ में एक भुखम आने वाला है तो तुरन चाओ को बचाने के लिए उसके घर गया तो उसे उठा कर भागने लगा पर अचानक उसे गाओ वालों ने पकड़ लिया क्यूकि उन्हें लग रहा था कि ली ने चाओ को अगवा किया है उन सबने मिलकर ली को इतना ज्यादा पिटा कि उसकी वही पर मौत हो गई आखिरकार ली स्वर्ग पहुचा जहाँ पर स्वर्ग की रानी ली की अच्छाई देख कर भेत खूश हुई फिर उन्होंने ली के पेरों को आम इंसानों जितना करके उसे एक देवता बना दिया पर देवता बनने के बाद ली ने जूते नहीं पहने क्यूकि उसे नंगे पेर रहने की आदत हो चुकी थी कहानी सुनकर पिया ली के साथ आगे निकल पड़ी आखिरकार वो उस गुपा तक पहुच गए जहां कही जाल बिचाए गए थी ली की मदद से उन्होंने बड़ी आसानी से सभी जाल को पार कर लिया और एक पोल तक पहुचे जहां अंध में खजाना चिपा था ली ने जैसे ही पूल पर पैर रखा तो अचानक उसक के शरीर को जोरदार जटका लगा असल में इस पूल पर जादू यी गंटिया बंदी हुई थी जिस वज़से ना ही कोई देवता और ना ही कोई राक्षस इस पूल को पार कर सकता है तब पिया ने आगे होकर पूल पर बंदी हुई सारी गंटिया निकाली अचानक उसका पैर फिसल गया और क्योंकि वो पूल बहुत खतरनाप था पर वो हिम्मत करके उपर आई आखिरकार ली ने भी आसानी से पूल पार कर लिया और दोनों आगे बढ़ गए जल्दी ली और पिया को एक चीज मिली जिसमें से एक सुनरी रोष्णी आ रहे थी तब ली को यकिन हो गया कि उसका हतियार रुई है पर जब उसकी रोष्णी हटी तो ली ने देखा कि ये रुई नहीं है बलकि एक सुनरा अंडा था तभी अचानक कुछ राक्षस भी वहा आ गए क्योंकि ओ बे ली का हतियार चुराना चाहते थे अब ये अंडा तो ली के किसी काम का नहीं था इसलिए उसने इस अंडे को राक्षसों को दे दिया और उस सब राक्षस भाग गए इदे कर पिया बहुत गुस्से में आ गई क्योंकि ये उसके गाव का बहुत किमती खजाना था उसने इस खजाने को वापस लाकर गुफा में रखने के लिए ली की मदद मांगी पर ली ने उसकी एक न सुनी और पिया को राक्षसों से लड़ने के लिए वही पर अकेला चोड़ाया अगले दिन ली जैसे ही गाव पहुचा तो गाव वालों ने उसे तुरन पकड़ लिया गाव का सरदार फिर से पुजा करके उस पर बिजली गिरवाना चाहता था आखिरकार पुजा होने पर ली पर कई बार बिजली गिरी पर ली तो अमर था इसलिए उसे का बाल भी बाका नहीं हुआ ये सब देखकर उन सब को यकिन हो गया कि सच में एक दिवता है और सभी उसे के सामने जूग गए पर तबी एक बुड़ी ओरत ने कहा कि यह इस इज़त के लायक नहीं है क्योंकि वो अपनी हतियार के चकर में काव वालों को यूही राक्षसों के हाथ मरने के लिए छोड़ कर चला गया यह सब सुनकर ली को पिया का ख्याल आया जो अकेले राक्षसों से खजाना वापस लेने के लिए पहाड पर रुख गई थी दुसरी और सभी राक्षस सुनहरे अंडे को देख कर कापी हैरान और परेशान थे आखिरकार उन्होंने मुर्गी राक्षस को इस अंडे पर बैटने का हुकुम दिया ताकि अंडे के अंदर जो भी है वो उसे बाहर निकाला जा सके उसी वक्त पिया खुद भी एक बिल्ली राक्षस का भेज बना कर राक्षसों के अड़े पर आ पहुची फिर उसने बड़ी चाला किसे राक्षसों को बुद्दु बना कर उनसे अंडा ले लिया पर जैसे ही अंडा लेकर वा से भागने लगी तो राक्षसों को पता चल गया कि वो इंसान है उन्होंने तुरन पिया पर हमला कर दिया और उसे मौत के गाट उतरने ही वाले थे पर ली ने वाहा पोच कर पिया की जान बचाई ली ने सभी राक्षसों की जम कर दुलाई की और आखिरकार खजाना लेकर वो दोनों गाव लोटाए उन्हें देखकर सभी गाव वाले बहुत खुश हुए क्योंकि खजाना सुरक्षित था इसके बाद उन्होंने इस अंडे को खोलने के लिए पुजा शुरू की और जैसे ह अंडा तूटा तो अचानक उसमेंसे एक किंग नाम का राक्षस बाहर निकला यह वही राक्ष स्था जिससे सवःग की पार्टी में हराया था नियमोंने बताया कि वो अकेला एसा राक्षस था जो श्वर्ग में रहता था और बाकी के देवता उसे हमेशा परेशान करते थे जशनक के दो रान जब उसने उन पर हमला किया तो उसे लग रहा था कि सबी देवता एक जैसे होती है इसलिए उसने ली पर भी हमला कर दिया और तब ली ने अपने हतियार से उस पर हमला करके नियमों को हरा दिया जैसे ही हो सिधा धर्ती पर आगिरा और एक बड़े से सुनरे अंडे में बदल गया जब गावालों को अंडा मिला तो उनके गाव की रक्षा करेगा इसलिए उनके सुनरे अंडे को संबाल कर रखा जैसे ही हो सिधा धर्ती पर आगिरा और एक बड़े सुनरे अंडे में बदल गया जब गावालों को ये अंडा मिला तो उनके सोचा कि उसके गाव की रक्षा करेगा इसलिए उनके सुनरे अंडे को संबाल कर रखा था पर ली ने वार करके उसे गिरा दिया और बाकी गाव और भालों पर हमला करके सब कुछ तस नस कर दिया ली ने फिर खड़े हो कर नियमों कर सामना करने की कोशिश किर धर्ती पर आकर उसकी शक्तिया कम हो चुकी थी और भो ली को जान से मारने ही वाला था पर अचानक पीय के बिच में आकर वार अपने उपर ले लिया उसको अंदाजा नहीं था कि पीया उसके लिए अपनी जान तक कुर्बान कर सकती है जब पीया अपनी आखिरिसा से गिन रही थी तो ली ने देखा कि उसके माथे पर रेन्यू का निशान बना था तब ली को ऐसा सुआ कि पीया उसके हतिया रेन्यू का ही रूप थी थी और आखिरकार उसकी मौत हो गई उसने पूरी जिन्दगी भगवान की पूजा में गुजारी थी इसलिए स्वर की रानी ने उसे खुश होकर उससे पूछा कि तुम अगले जनम में क्या बनना चाओगी तो पिया ने कहा कि चाहे वो उसे कुछ भी बना दो और वो हमेशा ली के साथ रहे पर रानी ने कहा कि ली तो पहली ही देवता बन गया है इसलिए रानी नेव चाओग को ली का सबसे शक्तिशाली हतियार बना दिया ताकि ली उनका सामना कर सके इसके बाद उन दोनों में भयानक यूद चुरू हो गया और आखिरका रेवियू के वार से उस ली ने बिना उसकी इजाजत के धर्ती पर आ गया था ली सजा के लिए तयार हो गया पर दबी सभी गाओ वाले रानी के सामने जुग गये और उनोंने ली को माप करने की दरख्वास्त की क्यूकि ली ने उन्हें राक्षसों के आतंग से बचाया था और उनकी मिनते सुनकर आखिरकर रानी मान गई और ली को माप कर दिया पर जब रानी नियमों को सजा देने लगी तो ली ने उनसे दरख्वास्त की कि वो नियमों को माप करके एक मौका दे ताकि वो अपनी गलतियों को सुदार सके यह सुनकर रानी ने उसे भी माप कर दिया और नियमों की सासों में सास आ गई आखिरकार ली ने कुछ समय और गाव में रहने का फैसला किया ताकि कोई भी राक्ष्य सुन पर हमला ना कर सके तो यह कहानी यही पर एंड होती है तो आपको यह कहानी कैसी लगी नीचे कमेंड में जरूर बताना सो मिलते हैं नेक्स रूडियों में तब तक कि लुबाइ